देखो बेटा, the sketch in the figure shows displacement time curve of a sine wave at x equal to eight meter. तो आप क्या x equal to eight meter पर एस एच एम का इक्वेशन लिख सकते हैं क्या? फिर आप कन्वर्ट कर देंगे उसको वेव इक्वेशन, ठीक है ना। मैं क्या कर रहा हूँ, writing equation of S H M. देखो आंसर तो बहुत तरीके के हो सकते हैं, किस फॉर्म में है वो आपको ऑप्शन देख के समझ आएगा। तो एक बार देखिए आपने ऐसे ही प्रोसीड किया है क्या। Writing equation of S H M at x equal to eight meter. X equal to eight meter पर सिंपल हार्मोनिक मोशन का इक्वेशन आप लिख सकते हैं क्या इस वाई टी प्लॉट से, ठीक है। जबकि आपको velocity of wave six meter per second दे रखी है, ठीक है। एम्पलीट्यूड आपको क्लियर है, वन बाई टू होगा एम्पलीट्यूड वेव का। तो अब क्या बचता है, फेज बचता है। कैसे लिखें, क्या हो रहा है इसमें? तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर है, कहीं पे जैसे टू लिख रखा है आपके सामने, एट इससे भी देख सकते हैं, बट इससे देखिए आप t equal to two second पर x equal to eight part x equal to eight पर जो पार्टिकल है वो मीन पोजीशन से पास हो रहा है। टी इक्वल टू जीरो पे क्लियर नहीं है क्योंकि दिया ही नहीं इसने, यहाँ कुछ नहीं दिया इसने, ठीक है ना। तो आपको क्या equation of S H M लिखने के लिए आप इतने डिपेंडेंट हैं कि आपको टी इक्वल टू जीरो पर ही फेज चाहिए? ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, किसी भी टाइम पर आपको फेज दे दो, ठीक है ना। तो ये जो x equal to eight particular position पर वाई टी प्लॉट दिखा रखा है, तो इसमें आपको at t equal to two second particle कहाँ से निकल रहा है, मीन पोजीशन से। Particle is passing through mean position, passing through mean position. तो क्या इतनी सी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है क्या आपके लिए equation of S H M लिखने के लिए? धर्मांश बताइए, इतनी इक्वेशन से आप एस एच एम की इक्वेशन लिख देंगे कि at t equal to two second particle is passing through mean position? इससे लिख देंगे आप t equal to two second पर मीन पोजीशन ये है, यहाँ से पास हो रहा है पार्टिकल, ये आपकी मीन पोजीशन है मान लो, ठीक है ना। मीन पोजीशन को डिफॉल्ट केस में x equal to zero मान रहा हूँ। तो आप इसमें से डिस्प्लेसमेंट क्या लिखेंगे इसका, या y equal to zero मान लेते हैं, डिस्प्लेसमेंट y की टर्म में लिख रहे हैं अपन हमेशा, यहाँ पर जो ऐसे आपकी वेव चल रही है, तो y equal to zero mean position है, तो यहाँ पर है particle t equal to zero पर। आप equation of S H M लिख देंगे धर्मांश, क्या लिखोगे बताओ?
Omega t minus two plus phi naught.
phi not बताओ ना, Phi not कहाँ से आएगा? इतनी सी इंफॉर्मेशन से आ जाएगा फाई not अभी? ध्यान से बोला आपने, बहुत अच्छा बोला इक्वेशन, बहुत अच्छी बात है, आपको याद है, बट आप थोड़ा सा मिस्टेक भी तो कर रहे हैं यहाँ पे। मैं पूछ रहा हूँ क्या आपको t equal to two second पर पार्टिकल मीन पोजीशन से पास हो रहा है, बस ये होता है, तो क्या इससे आप एस एच एम की इक्वेशन लिख सकते हैं क्या?
या और कुछ भी चाहिए आपको पता होना चाहिए ना बेटा। हमने तो एरो बनाए थे इस पर कि केवल पोजीशन से थोड़ी नहीं निकलता है। बोलो ए बाई टू पर पार्टिकल है तो कैसे निकालोगे इक्वेशन, नहीं निकल सकती। क्या और बताना पड़ेगा पार्थवी, जल्दी बोलिए, क्या और बताना पड़ेगा? क्या इतनी इंफॉर्मेशन से निकल जाती है क्या एस एच एम की इक्वेशन कि पार्टिकल मीन पोजीशन से पास हो रहा है? बेटा बहुत जल्द लगना पड़ेगा आप लोगों को, आप थोड़ा सा लैग कर रहे हैं आप लोग, ये फटाफट जवाब देते हैं बच्चे, ये अटकने का पॉइंट ही नहीं है। इतना हम कर चुके हैं एस एच एम की इक्वेशन, वेव, इतने सारे क्वेश्चन कर लिए, अगर वो आप सबको क्लियर। हाँ बोलो जल्दी बोलो, कोई बताओ क्या चाहिए इससे, इतनी इन्फॉर्मेशन से लिख दोगे एस एच एम जो बोल रहा है धर्मांश? धर्मांश क्या बोल रहा है? वन बाई टू, ये इसने बहुत अच्छा बोला है कि इसने t equal to omega t minus two बोल दिया इसने। अब ये कैसे निकलेगा इतनी सी इंफॉर्मेशन से, ये थोड़ी नहीं निकलता फाई not. ये ध्यान आ रहा है किसी को? निकेत बताइए बेटा, ध्यान आ रहा है क्या आपको? ये जो फाई not है ये कैसे निकलेगा? इसके लिए आपको एरो भी तो पता होना चाहिए किधर जा रहा है मीन पोजीशन से, ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है, फिर लगाओगे ना सर्कल का पाई आएगा कि जीरो आएगा, इसमें कंफ्यूजन है ना मीन पोजीशन पे अभी। धर्मांश आप ही बताओ बेटा, क्लियर है क्या इतना आपको? ये समझ गए आप? बिल्कुल सही बताइए आपने, बहुत अच्छी बात है। आप जो मिस कर रहे थे वो पॉइंट क्लियर है आपको कि मैं कह रहा हूँ मीन पोजीशन पर है, तो मीन पोजीशन पे तो यहाँ पर भी है यहाँ पर भी, इन दोनों में डिस्टिंग्विश करने के लिए वेलोसिटी की डायरेक्शन पता होनी चाहिए ना। तो क्या आपको पता है क्या इसमें वेलोसिटी की direction at x equal to two positive है या नेगेटिव है? क्योंकि अगर नेगेटिव होगी तो पार्टिकल माइनस ए की तरफ जा रहा है, ये आपका प्लस ए है ये माइनस ए है, तो यहाँ पर आपको क्या डायरेक्शन पता है क्या पार्टिकल की वेलोसिटी की? पॉजिटिव है, पर्टिकुलर पोजीशन पर वाई टी प्लॉट है बेटा, तो t equal to two second पर वेलोसिटी, हाँ del y by del t, very good, ठीक है ना, del y by del t negative है आपका, ये del y by del t negative है, तो यहाँ पर पार्टिकल कैसे जा रहा है? At t equal to two second particle is passing through mean position towards minus a, towards minus a की तरफ जा रहा है, ठीक है, क्योंकि आपका t equal to two second at t equal to two second del y by del t negative है, इसलिए at t equal to two second del y by del t negative है, तो y equal to one by two sine omega t minus two, ठीक है, प्लस फाई not. तो फाई not की जगह यहाँ क्या लिखूँ आप बताओ धर्मांश, फाई not की जगह क्या लिखूँ? अगर मीन पोजीशन पर है माइनस ए की तरफ जा रहा है तो फेज एंगल क्या लिखा जाएगा? जल्दी बताओ, चैट पे बताओ क्या लिखूँ यहाँ पर, सब लोग बताओ चैट पर, कौन बता पा रहा है? फेज एंगल क्या लिखूँ? Phi naught, particle mean position पर है और माइनस ए की तरफ जा रहा है, तब बताओ एक बार जल्दी से देखें, इतना भी ध्यान है कि नहीं कि आपने बिल्कुल physics पढ़ना बंद कर दिया है के वी पी वाई के डर से। डर लग जाता ना एग्जाम आ रहे तो पढ़ाई एकदम बंद कर दो, खुश रहते हैं फिर। ऐसा तो नहीं हो गया आप लोगों के साथ? चार पांच लोगों ने जवाब दिया, चलो इतना पता है आप लोगों को, फिर भी सबका नहीं आया स्टिल। हम्म चलो ध्रुव आपका भी आ गया। तो इसका मतलब क्या है, पाई एंगल है यहाँ पर, है ना, क्योंकि अगर प्लस ए की तरफ जाता होता तो जीरो होता, माइनस ए की तरफ जा रहा है, इसका मतलब इनिशियल एंगल क्या है, पाई है। तो देखो आपके पास एस एच एम की इक्वेशन आ गई। साइन पाई प्लस थीटा कितना होता है, साइन पाई प्लस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, तो minus sine omega t minus two omega आ गया, ठीक है ना। Y equal to minus one by two sine omega t minus two omega आ गया, ठीक है। और फिर आपको ओमेगा भी निकाल सकते हो क्या, देखो एम्पलीट्यूड तो लिख लिया आपके पास, ओमेगा की रिक्वायरमेंट है आपके पास, और फिर आपको पता है कि इक्वेशन और सोर्स कहाँ पे रखा है, एट मीटर पे रखा है, तो आप फटाफट कन्वर्ट कर दो क्योंकि वी आपको ऑलरेडी दे रखा है सिक्स मीटर पर सेकेंड। तो आप ओमेगा निकाल सकते हो क्या, इसमें ओमेगा निकल रहा है क्या देखना, इस प्लॉट से ओमेगा भी निकल जा रहा है और कुछ नहीं दिया बेटा आपको, इसके अलावा केवल स्पीड बताई थी। और ये बोला था काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि ये plot x equal to eight metre पर है, तो ऐसे बहुत सारे हमने किए हैं, जो ये कर लेगा उसका भी गलती कर ही नहीं सकता वेव, ठीक है ना। लेकिन वो करने वाली बात है, और कोई डाउट तो आते लेकिन कोई पूछता नहीं है, इसका मतलब कोई कर भी नहीं रहा है, मैं तो ये मानता हूँ, कहीं ना कहीं तो फिर पूछता कोई तो अटकता हो। तो अब आप बताइए प्लॉट देख के ओमेगा भी बता देंगे क्या, ओमेगा क्या होगा? पाई बाई थ्री बता रहा है धर्मांश, तो एकदम एग्जैक्ट बता रहा है क्योंकि टाइम पीरियड कितना है, सिक्स सेकेंड है, ठीक है ना धर्मांश, टाइम पीरियड कितना है, सिक्स सेकेंड है, तो ओमेगा कितना होगा, two pi by T, two pi by six और ये pi by three, pi by three radian per second आ गया, ठीक है। तो अब आप इसमें पाई बाई थ्री भी रख दोगे, एंड में रख देंगे, अभी तो हम इसको कन्वर्ट करते हैं इक्वेशन ऑफ वेव, ठीक है ना, अभी तो हम इसको इक्वेशन ऑफ वेव में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो कन्वर्जन सब बच्चों को आता होगा, बहुत बार मैंने कोशिश करी, अब आपके स्कूल ने या आपके एटीट्यूड ने कितनी उसको कामयाब होने दी ये पता नहीं है, ठीक है, बट मैंने कोशिश बहुत करी कि आपको किसी भी एक्स not पर अगर आपको वेव की एस एच एम पता हो, ठीक है ना, तो आप उसको कन्वर्ट कर देते हो। तो वाई कितना आया, minus one by two sine omega t minus x minus v, x minus eight by six, t minus x minus eight by six, बस ठीक है, माइनस टू ओमेगा। तो देखो मैंने इसकी जगह क्या करा, t की जगह t minus x minus x naught by v, x minus eight by six minus two omega, ठीक है। तो ये बात क्लियर है बेटा, क्योंकि एस एच एम ये एक्स इक्वल टू एट पे दिया, एक्स इक्वल टू जीरो पे भी दे सकता था, ठीक है, मैं t minus x by v से रिप्लेस कर देता, बट ये पूरा मैंने प्लॉट देख के बता दिया एस एच एम। कई बार ये खुद ही बोल देता है कि एक्स इक्वल टू एट पर टी इक्वल टू जीरो पर पार्टिकल प्लस ए पर है, ठीक है ना, या t equal to three second पर ए बाई टू पर है। तो ये सारे अपने कर रखे हैं, ठीक है, कि आप बिल्कुल एस एच एम की इक्वेशन बनाइए और उसको कन्वर्ट कर दीजिए। बहुत सिखाना पड़ता है, इसलिए मैं इतने एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक है ना, कि अगर आपको ये आते हैं तो कभी ज़िंदगी में गलत हो ही ना इस तरह का इक्वेशन वाला प्रॉब्लम। तो आप इसको आगे बढ़ाइए। अब जिस तरह से फाइनल आंसर है उसको मैं निकाल रहा हूँ, देखो कभी ओमेगा है आपका तो उसको अंदर ले गया, omega t minus omega by six x plus eight omega by six minus two omega, ठीक है। ये मैं फाइनल आंसर तक कभी क्वेश्चन आ जाए, आप सोचा आंसर मैच नहीं कर रहा, तो एक बार मैं निकाल के बता देता हूँ इसको आप, ठीक है ना। बस अब मेरे को इसको आगे कैलकुलेट करना है तो मैं पूरा एंड तक कर देता हूँ। आप जब भी करें तो उस आंसर से मैच कराने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये आपका साइन है और आपने लिख दिया इसको pi by three into t minus pi by eighteen into x plus eight by six into pi by three minus two pi by three. तो ओमेगा सब जगह रख दिया मैंने, ठीक है ना, ओमेगा सब जगह रख दिया। तो फिर ये बन गया minus one by two sine pi by three t minus pi by eighteen x plus four pi by nine minus इसको टू पाई बाई थ्री। अब इसको सॉल्व कर लेंगे इस वाले को, ठीक है ना। तो ये आपका आप सॉल्व कर कर आगे आप कर लेंगे। आप साइन कितना आ जाएगा, sine pi by three t, वही पूरी इक्वेशन फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, pi by three t minus pi by eighteen x, ये आ जाएगा आपका सेवन पाई बाई नाइन आ जाता है ये अगर आप करो तो, ठीक है ना, सेवन पाई बाई नाइन आता है ये, क्योंकि ये बन जाएगा, हाँ तो minus two pi by nine है, बट ऐसा आंसर था नहीं, तो आपने इसको और कन्वर्ट कर लिया कि इस माइनस हटा हुआ था यहाँ से, ठीक है ना।
Minus two pi by nine.
तो आप इसको इस तरह से मैच कराने की कोशिश करें जब भी करें, क्योंकि चार ऑप्शन इस तरह से दिखेंगे, तो आप माइनस की जगह साइन पाई प्लस थीटा कर दिया, minus two pi by nine plus pi, तो ये साइन पाई प्लस थीटा, इस पूरे को प्लस पाई कर दिया। तो ऐसे बहुत बार हो सकता है आपके साथ वेव इक्वेशन, तो आप आंसर आ जाए तो घबराए नहीं है, चेक करें। यहाँ से अपना माइनस चल रहा था ना एक, ठीक है ना, उस ऊपर शुरू में जो साइन पाई प्लस थीटा अपन ने किया था, इस वजह से पाई प्लस थीटा का माइनस चल रहा था। तो अब इसको मैंने प्लस पाई कर दिया, अब देखो कितना आ रहा है, सेवन पाई बाई नाइन आएगा। तो ये आंसर था इसका, one by two sine pi t by three minus pi x by minus pi x by eighteen, ठीक है ना, minus pi x by eighteen plus seven pi by nine, ये आंसर था, ठीक है ना। Half sine pi t by three minus pi x by eighteen plus seven pi by nine, ये आंसर होगा। इस तरह से कोई जनरल एस एच एम की इक्वेशन से मैंने एक वेव में कन्वर्ट कर दिया।